अस्सलाम वालेकुम, आज फिर हाज़िर हूँ आप लोग के लिए बहुत ही ज़बरदस्त आइडियाज़ लेके, जो कि आपके डेली लाइफ को बहुत आसान बनाएंगे, आपके बहुत सारे पैसे बचाएंगे, बहुत सारा समय बचाएंगे और आपकी बहुत सारी परेशानियों को आज ख़त्म भी कर देंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, फुल वीडियो को वॉच कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। और अगर आपको आइडियाज़ पसंद आए तो अपने फैमिली फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव्स के साथ में भी वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिएगा, ताकि सारे आइडियाज़ उनके भी काम आ सकें और वो भी अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकें। तो हम टाइम को बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करेंगे और वीडियो को स्टार्ट करेंगे जी, और देखते हैं कि जो हमारा सबसे पहला आइडिया है वो क्या है। तो जी पहला आइडिया है आलूओं को लेकर के। सर्दियों का टाइम शुरू हो चुका है और आलू के पराठे तो हर घर में बनते हैं। अच्छा जी, आलू को जब हम लोग उबाल लेते हैं ना, तो गरम-गरम में जितने अच्छे तरीके से आलू मैश हो जाते हैं, उतने अच्छे तरीके से जब ठंडे हो जाते हैं ना तब नहीं हो पाते। लेकिन मुसीबत तब होती है कि जब हम लोग गर्म आलूओं को मैश करने लगते हैं और वो जलते हुए आलू हमारी उंगलियों में आ, लगते हैं, हमारे हाथों में लगते हैं, बड़ी परेशानी होती है जी, हमारे हाथ जल जाते हैं। तो बिल्कुल भी अपने हाथों को मत जलाइए। इतना अच्छा ज़बरदस्त आइडिया है ना कि इसको आप जब ट्राई करोगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और आप आलूओं को गर्मा गर्म छील सकोगे, उसको मैश भी कर सकोगे। तो जी उसके लिए ले लेना है आपको इस तरीके से कोई भी एक झन्ना ले लेना है। हमारे यहाँ तो झन्ना ही बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। तो जी इस तरीके से आपको ना झन्ना ले लेना है, जिससे कि हम लोग पकौड़े वगैरह तलते हैं ना वही। और आपको इसके ऊपर रख करके ये देखिए कितने अच्छे तरीके से, आप चाहें ना तो इसको किसी कटोरी से भी दबा सकते हैं और कटोरी से दबा करके भी आप इसको पीस सकते हैं। मैंने तो हाथ से किया है क्योंकि हाँ मेरे जो आलू है ना वो ऑलमोस्ट ठंडे हो ही चुके थे, तो इसी वजह से मैंने हाथ से ही इसको पीस लिया है, आ, मतलब मैश कर लिया है। देखिए सारे छिलके निकल कर किनारे हो गए हैं और आप सारे गर्मा गर्म आलूओं को जो है ना आप इसमें छील सकते हैं और मैश भी कर सकते हैं। अपने टाइम को भी बचा सकते हैं और अपने हाथों को भी जलने से बचा सकते हैं। और उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये वाला आइडिया ज़रूर से पसंद आया होगा। अच्छा जी, एक तरीका हमारा ये है आलूओं को छीलने का, मतलब डायरेक्ट आलू आपने रखे और इस तरीके से आपने छील डाले, ठीक है ना। एक तरीका हमारा और भी है, तो उसके लिए क्या करना है आपको आलू को इस तरीके जैसे मैंने बीच से कट किया, इस तरीके से आप भी बीच से कट कर लीजिएगा। और कट करने के बाद में फिर आपको ये वाला जो पार्ट है, जो कटा हुआ हिस्सा है ना, उसको आपको इस तरीके से रखना है और रखने के बाद में आपको ऐसे दबा देना है। देखिए कितने अच्छे तरीके से दब गए हैं। अच्छा जी, आप लोगों को आलू का कलर भी थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा होगा, तो जी ये काले वाले आलू हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं ये आलू। अगर किसी को डायबिटीज़ वगैरह है ना तो उनको यही वाले आलू देने चाहिए। कोलेस्ट्रॉल के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं, उसके अलावा डायबिटीज़ के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। और जिस तरीके से हम नॉर्मल आलू खाते हैं ना उसमें स्टार्च होता है, तो जी इसमें उतना स्टार्च भी नहीं होता है, इसमें स्टार्च ना के बराबर ही होता है जी। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होते हैं ये। ये मेरे हस्बैंड को ना डायबिटीज़ है, लेकिन ये आलू खाने के बाद में आपको यकीन नहीं होगा उनकी शुगर बिल्कुल भी नहीं बढ़ती है। और अगर नॉर्मल आलू खा लेते हैं ना तो उनकी शुगर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसी वजह से हम यही वाले आलू यूज़ करते हैं और आप लोग को भी रिकमेंड करेंगे कि आप भी अगर ये वाले आलू आप लोग को मिले ना तो आप इन्हीं को ट्राई कीजिए, इन्हीं को बनाइए। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और बहुत ही ज़्यादा हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी और कितने अच्छे तरीके से हमने आलूओं को छील भी लिया और मैश भी कर लिया जी। दोनों काम हमारे एक साथ हो गए हैं। आप देख लीजिए कितने अच्छे तरीके से छिले हैं, बिल्कुल भी इसमें गांठ नहीं है। अच्छा, हम जब हाथ से इनको ना मैश करते हैं तो इसमें गांठ बनी ही रह जाती है, चाहे हम जितना भी बचाएं इसको, और उससे हमारे आलू के पराठे जो है ना वो भी फट जाते हैं। तो जी आप इस तरीके से अपने आलूओं को मैश कीजिएगा और उम्मीद है कि आप लोगों को ये आइडिया ज़रूर से पसंद आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया क्या है। तो जी इतने सारे कंघे मेरे घर में पड़े हुए हैं, लेकिन सारे के सारे गंदे हो गए हैं। तो कभी-कभी होता है ना कि हमारे कंघे गंदे हो जाते हैं तो हमें बड़ी दिक्कत हो जाती है, इसमें ऑयल जम जाता है, हमारे बालों में जो ऑयल लगा होता है वो सारा ऑयल जो है ना कंघों पे आ जाता है, देखने में गंदे लगते हैं। और उसके अलावा ना एक कंघे से जब दो तीन चार लोग जो है ना बालों को झाड़ लेते हैं तो वो भी अनहाइजीनिक हो जाता है। तो उसको साफ़ करने के लिए आपको क्या करना है जी, आपको ले लेना है कोई भी टेलकम पाउडर, एक्सपायरी पाउडर हो ना तो वो भी चल जाएगा। मेरे पास में ये पड़ा हुआ था एक छोटा मोटा सा, तो मैंने इसी को यूज़ कर लिया। इस तरीके से आपको अपने सारे कंघों पे ना स्प्रिंकल कर लेना है इस पाउडर को, ठीक है, जैसे कि मैंने किया इसी तरीके से आप भी कर लीजिएगा। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आ रही हो, मेरे जो आइडियाज़ हैं अगर वो पसंद आ रहे हो ना, तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक करना मत भूलिएगा। और चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लीजिएगा। और एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर से कर दिया करिए, इससे ना हमको हमारे लोगों की हौसला अफजाई होती है और हम लोगों को पता चलता है कि हमारा जो काम है वो आप लोगों को पसंद आ रहा है। अच्छा जी देखिए, मैंने सारे जो है ना कंघों पे इस तरीके से स्प्रिंकल कर दिया और उसके बाद में कंग कोई भी आपको पुराना ब्रश ले लेना है और ब्रश की हेल्प से आपको इस तरीके से आराम से अपने कंघों की सफाई कर लेनी है। कुछ ही मिनट लगेंगे और आपके सारे कंघे एकदम साफ़ सुथरे हो जाएंगे, खुशबूदार हो जाएंगे, हाइजीनिक हो जाएंगे, सारा ऑयल जो है ना इसमें से निकल जाएगा। आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई भी पानी गर्म करके और उसमें आ, दुनिया भर की चीज़ें डाल करके उसको साफ़ करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये देखिए कितने अच्छे से आपके कंघे साफ़ हो गए हैं। एक्सपायरी पाउडर भी हमारा काम में आ गया, हमारे कंघे भी साफ़ हो गए हैं और इसमें से सारा ऑयल भी निकल चुका है। ये देखिए सारे कंघे मैं आपको दिखा रही हूँ और पाउडर का भी मैं हाल दिखाऊंगी कि जब मैंने निकाला था तो कितना सफ़ेद था और इस समय इस पाउडर का क्या कलर हो चुका है। देखिए कितने अच्छे साफ़ हो गए हैं ना सारे कंघे मेरे। इस तरीके से आप भी अपने कंघों की सफाई कर सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को ये वाला आइडिया भी मेरा ज़रूर से पसंद आया होगा। अच्छा जी, कंघे तो मैंने रख दिए उठा करके और उसके बाद में अब आप लोगों को दिखाती हूँ मैं कि पाउडर का क्या हाल है। देखिए कितना ज़्यादा गंदा पाउडर हो चुका है। ये वाइट पाउडर से ना मटमैला सा हो गया है क्योंकि इसके अंदर कंघों का सारा ऑयल निकल करके आ गया है। तो आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा गंदगी हुई है ना पाउडर के। तो जी उम्मीद है कि ये आइडिया आप लोग को ज़रूर से पसंद आया होगा। चलिए देखते हैं जी हमारा जो नेक्स्ट आइडिया है वो क्या है। बड़ा ही ज़बरदस्त आइडिया होने वाला है, वो भी हमारे बहुत सारे पैसे बचाने वाला आइडिया है जी। तो जी इसके लिए हमें क्या करना है, हम लेके आते हैं आलू, ठीक है ना। काफ़ी सारे आलू हम लोग लेके चले आते हैं, लेकिन मुसीबत तब होती है कि जब आलूओं में से जड़ निकलने लगती है इस तरीके से, जैसे कि इसमें निकल रही है। और दिखाती हूँ मैं आप लोगों को, और भी एक दो आलू में से जड़ निकल रही है, तो इसको मैं आज ही बना डालूँगी। अच्छा जी, ये जो है ना काला वाला आलू है, मैंने जैसे कि आप लोगों को पहले भी बताया था, तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि काले वाले जो आलू होते हैं उसमें सिर्फ काली मिट्टी की कोटिंग कर दी जाती है। तो जी नहीं, काली मिट्टी की कोटिंग नहीं की जाती है। उसके जो छिलके होते हैं ना वो इस तरीके से पर्पल से होते हैं, एकदम डार्क कलर के पर्पल होते हैं, तो इसकी पहचान होती है कि ये काले आलू हैं, ठीक है ना। आप कभी भी मंडी जाइए ना तो उस इसको ना नेल से हल्का सा आपको स्क्रैच करना है तो आपको पता चल जाएगा कि आलू काला है या नहीं है। अच्छा जी, चलिए देखते हैं दूसरी तरफ हम आते हैं तो इसमें जड़ निकलने वाली है, जड़ वाले आलू को मैं आज ही बना लूँगी। लेकिन होता क्या है, मेरे पास तो अभी ये लास्ट आलू बचे हुए थे, सब ख़त्म ही हो गए ऑलमोस्ट। लेकिन होता क्या है ना कि जब हम लोग ज़्यादा आलू लेके आ जाते हैं ना तो वो सड़ने लगते हैं रखे रखे, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। आपने देखा होगा कि बाज़ार वगैरह में जब हम मंडी जाते हैं ना तो वहाँ पर मंडी वाले भैया जो होते हैं वो सब्जियों में और फलों में ना न्यूज़पेपर रखे रहते हैं, छोटे छोटे से वो कटिंग होती है तो उसको रखे रहते हैं। उसको किस लिए रखते हैं, तो देखिए हम भी उसी को रखेंगे। हमने कॉपी के पेजेस ले लिए हैं, उसको रखते हैं। आपके पास में न्यूज़पेपर हो तो आप उसको भी रख सकते हैं। अच्छा जी, होता क्या है कि जब हम न्यूज़पेपर या कोई भी पेपर अगर हम सब्जियों के बीच में रखेंगे ना तो उससे दो काम होता है। पहला काम तो ये होता है कि हमारी जो सब्जियां हैं ना उनको एयर मिलती रहती है, ठीक है ना, वो एक दूसरे से टच नहीं होती हैं, उनको थोड़ी थोड़ी एयर मिलती रहती है जिसकी वजह से वो ख़राब नहीं होती हैं। और दूसरा होता क्या है कि जितना भी पेपर होगा ना ये इन सब्जियों में से मॉइस्चर को एकदम से खींच लेगा, मतलब कि जितनी भी मॉइस्चर ये डलिया में हमारे आएगी ना उसको ये एब्जॉर्ब कर लेगा और हमारी सब्जियों को ख़राब होने से बचाएगा। क्योंकि सब्जियां हमारी तभी ख़राब होती हैं जब वो एक दूसरे से टच हो रही होती हैं, जब उनको हवा नहीं लग रही होती, जब उनके अंदर बहुत सारा मॉइस्चर आ जाता है तो वो ख़राब हो जाती हैं। लेकिन जब आप इस तरीके से न्यूज़पेपर को लगाओगे ना तो इसमें ना तो मॉइस्चर जाएगा और ना ही सब्जियां जो है ना वो एक दूसरे से टच होएंगी। अच्छा, उससे पहले आपको क्या करना है कि अगर आपकी सब्जियों में कोई भी गला आलू हो ना तो उसको आपको निकाल के अलग कर लेना है, ठीक है ना। इसी के साथ भी आपको बता दूं कि आलू और पालक भी, आलू और प्याज भी आपको अलग ही करके रखनी होती है क्योंकि ये भी बहुत जल्दी एक दूसरे को ख़राब कर देती हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट आइडिया इस तरीके से कुकर को लेकर के। अभी मैंने बनाए थे चने और चने जल गए थे और इस तरीके से कुकर मेरा हो गया था जो कि बिल्कुल भी साफ़ नहीं हो रहा था। तो इसको हम कैसे साफ़ करेंगे मैं आपको बताती हूँ। एकदम चुटकियों में साफ़ हो जाएगा, आपको बिल्कुल भी इसको रगड़ना और घिसना नहीं पड़ेगा जी। इसके लिए सबसे पहले ले लिया मैंने पानी, इसमें डाल दिया थोड़ा सा डिश वॉश जेल, ठीक है ना। कोई भी डिश वॉश जेल आप यूज़ कर सकते हैं, आप इसकी जगह पे सर्फ भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में जी इसमें डाल दिया है मैंने थोड़ा सा बेकिंग सोडा, ठीक है ना। तो इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल दिया और उसके बाद में जी ये दिया दीपावली के ना थोड़े से दिए वगैरह पड़े हुए थे। आपके पास में अगर दीपावली के दिए हों और या कुल्हड़ के ऐसे थोड़े बहुत कोई भी मिट्टी हो तो वो आप ले सकते हैं, उसके टुकड़े लीजिए और उसके बाद में उसको भी इसी में डाल दीजिए। अच्छा जी, इसको डालने के बाद में आपको कुकर को कर लेना है बंद और कुकर को बंद करने के बाद में देखिए कितना गंदा सा हो रहा है अभी, क्योंकि इसको मुझे धुलना था और उसके बाद में इसको चढ़ा देना है जी गैस पे, ठीक है।
एक से दो सीटी देनी है और आप उसके बाद में देखिएगा जादू। देखिए दो सीटी मैंने इस कुकर को दे दी, जो थोड़ी बहुत है उसको भी निकाल देते हैं और उसके बाद में आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से साफ़ हुआ। लाइव रिज़ल्ट आपके सामने है। मैंने ना इसको बिल्कुल भी रगड़ा है, ना ही बिल्कुल भी घिसा है, ना ही इसमें कोई भी ऐसी वैसी चीज़ डाली है। आपके सामने लाइव रिज़ल्ट है ये। सिर्फ और सिर्फ इसमें मैंने थोड़ा सा डिश वॉश जेल डाला, पानी डाला और बेकिंग सोडा डाला और ये मिट्टी डाली, ठीक है ना, दिए डाले और पूरा कुकर जितना भी जला भुना था वो सब साफ़ हो गया। आप देख सकते हैं जो छोटा मोटा निशान है इसको अभी हम हल्का से स्क्रब करेंगे और ये सब भी साफ़ हो जाएगा। आपके सामने लाइव रिजल्ट है और मैंने आप लोगों को इसीलिए दिखाया ताकि आप लोग ये ना कह पाएँ कि हमने बर्तन को बदल दिया। तो जी बर्तन को नहीं बदला है, बर्तन वही आप देख सकते हैं, पहले वाला बर्तन भी वही था। तो इसको धुल लिया और धुलने के बाद में आप देख सकते हैं पूरा कुकर मेरा साफ़ हो गया, बिल्कुल भी ना रगड़ना पड़ा ना घिसना पड़ा। और उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये वाला जो आइडिया है भी ज़रूर से पसंद आया होगा। जितने भी जले कटे बुरे बर्तन है ना उनको आप इस तरीके से ज़रूर से साफ़ कर लीजिए। अच्छा जी चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया क्या है। बड़ा ही ज़बरदस्त आइडिया है कि आपको पता है कि आपके घरों में सबसे ज़्यादा गंदगी यानी कि टॉयलेट सीट से भी ज़्यादा गंदगी होती है जी इन स्क्रबर्स में, जिनसे कि आप बर्तन धोते हैं। आपने अभी इस चीज़ को नोटिस किया है? अब आप पूछेंगे क्यों? तो जी वो इसलिए क्योंकि टॉयलेट सीट तो हम लोग वीकली साफ़ करते ही रहते हैं, कुछ लोग डेली भी साफ़ करते हैं, लेकिन ये जो स्क्रबर होते हैं ना, इनमें जब हम इनसे बर्तनों को धुलते हैं तो बर्तनों की थोड़ी बहुत झूठन इसमें लगी रह जाती है, या तो फिर ये गीले रहते हैं, गीले रहने की वजह से भी इसमें बहुत सारे बैक्टीरियाज आ जाते हैं, ठीक है ना। और उसके अलावा जो है ना, जो झूठन होती है वो जब इसमें सड़ जाती है तो वो भी बैक्टीरियल हो जाता है, वो उसके भी बैक्टीरिया आ जाते हैं। इस तरीके से हमारा ये स्क्रबर बहुत ज़्यादा गंदा होता है। तो जिसको हम कैसे साफ़ करेंगे, क्योंकि रोज़ रोज़ तो हम नया स्क्रबर नहीं ला कर रख सकते हैं ना। इसके लिए जी हमको ले लेना है एक बर्तन में गर्म पानी, और गर्म पानी में जी हम डाल देंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा, ठीक है। जो खाने वाला सोडा आता है ना, वही हमको डाल देना है इसके अंदर में। तो इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच के करीब में बेकिंग सोडा, और उसके बाद में जी हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच ही भर करके खाने वाला जो हम लोग सफ़ेद नमक यूज़ करते हैं ना, वो नमक डाल देना है हमें, ठीक है ना। और उसके बाद में हमें क्या करना है जी, उसके उसके बाद जी हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच विनेगर, जो सफ़ेद सिरका होता है ना, वो डाल देंगे। अच्छा, सफ़ेद सिरका, नमक और बेकिंग सोडा ये सिर्फ खाना बनाने में ही नहीं बल्कि क्लीनिंग के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। ये सारी चीज़ें आप अपने पूरे घर की सफाई कर सकते हैं इन सब चीज़ों से। उसके बाद में जी हम इसमें मिला देंगे अपना जो स्क्रबर है ना, वो इसमें हम डिप कर देंगे और इसको थोड़ा सा हम ना अच्छे से दबा दबा करके डिप कर देंगे ताकि इसका जो पानी है ना, गरम गरम जो पानी है वो अच्छे से स्क्रबर के अंदर तक चला जाए, सारे बैक्टीरिया मर जाएँ विनेगर और बेकिंग सोडा से, और नमक की वजह से इसकी अच्छी सी क्लीनिंग हो जाए और हमारा जो स्क्रबर है वो एकदम नए की तरह हो जाएगा जी, एकदम सारे बैक्टीरियाज ख़त्म हो जाएंगे। यहाँ तक कि आप देखेंगे कि नए की तरह इसमें शाइनिंग भी आने लग जाएगी। इस तरीके से आप अपने स्क्रबर्स को जो है ना हर वीक जो है साफ़ कर सकते हैं, वीकली साफ़ करिए, तीन चार दिन में आप इसको ज़रूर साफ़ किया करिए। अच्छा जी, दस से पंद्रह मिनट के लिए मैंने इसको रख दिया था और उसके बाद में मैंने इसको निकाला, अच्छे तरीके से निचोड़ दिया और मेरे स्क्रबर हो चुके हैं पूरी तरीके से साफ़ और सुथरे। इसको अब हम ना फैला देंगे, मतलब सुखा देंगे, थोड़ी देर के बाद में इसका सारा पानी निकल जाएगा और ये साफ़ सुथरे हो जाएंगे। उम्मीद है जी कि आप लोगों को मेरा ये वाला आइडिया भी ज़रूर से पसंद आया होगा। वीडियो पे अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो, कोई भी एक आइडिया पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, छोटा सा प्यारा सा कमेंट ज़रूर से कर दीजिएगा और उसके अलावा अपने फैमिली, फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ में वीडियोस को शेयर ज़रूर से कीजिएगा ताकि ये सारी के सारे आइडियाज़ उनको भी काम आ सकें। तो जी वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और फिर मिलेंगे आप लोगों से नई वीडियो में नए टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ में, आपकी ज़िंदगियों को आसान बनाने वाले बहुत सारे हैक्स के साथ में। तब तक के लिए मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।